22 दिसंबर को करनाल में खुद को सीआईए का सदस्य बताकर 18 लाख की लूट को अंजाम देने वाले दो आरोपियों को पुलिस ने अब गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने आरोपियों से बलेनो कार व पल्सर बाइक भी बरामद की है। पुलिस पूछताछ में आरोपियों ने यह खुलासा किया है कि उन्होंने अपने दो अन्य साथियों सुनील और प्रवेश के साथ मिलकर वारदात को अंजाम दिया था। एसपी शशांक कुमार ने जानकारी देते हुए बताया कि 22 दिसंबर की शाम को चावल कारोबारी करमवीर मित्तल की दुकान नंबर 258 से दो कर्मचारी आड़ती से पैसा लेकर अपनी दुकान पर वापस जा रहे थे। तभी बलेनो गाड़ी में सवार तीन लोगों ने उन्हें रुकवाया और खुद को CIA Staff का बताकर कहा कि भुगतान गलत हो गया है, इसीलिए आड़त पर वापस चलो। मुनीमों ने नोटों से भरा बैग देने से इनकार कर दिया, लेकिन आरोपियों ने पिस्तौल के बल पर उनसे बैग छीन लिया और वहां से फरार हो गए।
कुछ दिन पहले 18 लाख की लूट हुई थी एनआईए अनाज मंडी से। तो हमने दोनों केसेस ट्रेस कर लिए हैं जो, और इसी क्रम में आपको बताना चाहूँगा कि कुछ दिन पहले जो 18 लाख की लूट हुई थी 22 दिसंबर को, तो उसमें भी हमने दो आरोपी को गिरफ्तार किए हैं। उसमें बाकी सभी के नाम भी आ गए हैं, उसमें 4-5 लोग और हैं जो फरार चल रहे हैं। तो उसके पीछे भी जो है हमारी पुलिस जो है लगी हुई है। दोनों वारदात को खोलने में CIA 1 जो है इंस्पेक्टर अनिल उनके दिशा निर्देश पे और काम कर रहे थे, और हमें कोशिश है कि जो उसमें भी जो है मैक्सिमम रिकवरी करा पाएंगे, क्योंकि जब बाकी एक्यूज जब वो पकड़े जाएंगे, जितनी जल्दी पकड़े जाएंगे उतनी ज़्यादा रिकवरी हो सकती है इसमें।
उसमें दो आरोपी जो गिरफ्तार किए हैं, उसमें कैसे मुखबिरी हुई थी, उनको कैसे पता चला कि वो पैसे लेके इस दुकान से वापस जा रहे हैं?
तो ये सब सारी चीज़ें अभी बता नहीं सकते, इन्वेस्टिगेशन का विषय है। और बाकी जो मेन अक्यूज है उसमें जो मेन मास्टर प्लानर है वो नहीं गिरफ्तार हुआ है अभी, तो हम उन तक कैसे पहुँचे या वो इन तक कैसे पहुँचे, ये अभी मैं इसको डिस्क्लोज नहीं कर सकता।
उसमें रिकवरी भी हुई है सर कुछ अभी?
अभी रिकवरी उससे रिमांड पे लेंगे। और रिकवर जैसे हमने जो कंप्लेनेंट है वो हम पे भी कई बार मिले हमसे भी, हमने उनसे पूरा आश्वासन जो है, हम पूरा आश्वासन दिया हमने कि उनकी पूरी रिकवरी कराएंगे, क्योंकि जो कंप्लेनेंट है उसका जो संतुष्टि तभी होती है जब उसके पैसे रिकवर होते हैं।
जो लोग पकड़े गए हैं सर, उसमें उनका बैकग्राउंड कोई है? पहले।
जो पहले 18 लाख वाले वारदात में जो और लोग इन्वॉल्व है उसमें जो मास्टर माइंड है जो वो अभी दिल्ली, वो पहले दिल्ली में कई सारे वारदातें कर रखा है और अभी तिहाड़ जेल से वो परोल पे ही आया हुआ था, तो इनके हिस्ट्री रही है।
तो क्या कोई लिंक था इनका व्यापारियों के साथ जो मंडी में हुई?
सर एक आपने।
फिलहाल अभी तक जैसा मैंने बताया कि ज़्यादा कुछ निकल के नहीं आया है और सारी चीज़ें इसको ओपन में शेयर करने में समस्या भी है।
उन्होंने CIA Staff का खुद को बताया, उन पर वॉकी टॉकी भी बताया जा रहा है।
तो ये जो हैंडसेट है, हैंडसेट तो मार्केट में मिलता है कहीं से, है ना, कोई ऐसी कोई बात नहीं है। वो तो कोई सभी, चूँकि जैसे मैंने बताया कि वो पहले से ही बंदा जो मेन मास्टरमाइंड था वो आदतन अपराधी रहा है, उसके पुलिस के वर्किंग का थोड़ा बहुत आइडिया होगा ही, और CIA staff ऐसे ऐसे वॉकी टॉकी लेके नहीं घूमती है।
फिलहाल पुलिस गिरफ्तार हुए दोनों आरोपियों की निशानदेही पर उनके अन्य दोनों साथियों को भी गिरफ्तार करेगी, जिसके बाद ही पैसों की रिकवरी की जाएगी। करनाल से bureau report, Punjab Kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।